नमस्कार मित्रों, मैं Dr. Manoj Kumar Saini जोग्राफिया में आपका स्वागत करता हूँ। मित्रों, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक मानचित्र प्रक्षेप या Projection प्रक्षेप पढ़ने वाले हैं। इसको समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि BA first year, second year, third year के अंदर और एमए के अंदर इनके कंस्ट्रक्शन पर विशेष ध्यान दिया जाता है। रेगुलर स्टूडेंट्स का विशेष रूप से जब क्लासें लेते हैं तो ये कैसे बनाया जाए, इस चीज़ों पर ध्यान दिया जाता है। लेकिन क्वेश्चंस नेट के अंदर, फर्स्ट ग्रेड के अंदर, कॉलेज लेक्चरशिप के अंदर इसकी पहचान, इसके गुणधर्म और इसके उपयोग से आते हैं, जबकि पहचान, गुणधर्म और उपयोग क्लासों के अंदर बहुत ज़्यादा नहीं बताए जाते। तो हमें विशेष रूप से हर Projection वो कैसे बना, उसके मैथमेटिकल फॉर्मूले क्या थे, उसके ग्राफिकल मेथड क्या थे, उससे मतलब नहीं है, क्योंकि उस मैथमेटिकल फॉर्मूले और उस ग्राफिकल मेथड को पूछा नहीं जाता है क्वेश्चन। क्वेश्चन जितने भी आ रहे हैं वो उसके यूज यानी उपयोग के ऊपर और उसकी पहचान और उसके गुणधर्म पे आ रहे हैं। तो इसलिए हम विशेष रूप से स्मार्ट वर्क करते हुए कि हर Projection कैसे बना, उसका क्या गणितीय फॉर्मूला था, अक्षांश रेखाएँ कैसे खींची गई और देशांतर रेखाएँ कैसे खींची गई, इन चीज़ों को नहीं जान करके विशेष रूप से हम जानने की कोशिश करेंगे कि वास्तव में वो Projection कैसे दिखता है बनने के बाद, उसकी पहचान क्या है, उसके गुण क्या है और उसका उपयोग क्या है, जहाँ से हमारे प्रश्न बनते हैं। स्मार्ट वर्क उसी के अंदर है कि हम पचड़े के अंदर नहीं पड़े, बनाएँ कैसे उसको, बन गया वो दिख रहा कैसा है, वो फोटोग्राफ से दिख जाएगा हमें, डायग्राम से दिख जाएगा, किताबों में काफी डायग्राम दे रखे हैं। तो चलिए एक एक करके हम देखते हैं। सबसे पहले Projection क्या होता है, फिर किस तरीके से इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनको भी देखते हुए हम हमारे जो भी Projection 12वीं लेवल तक के कोर्स में है और उससे भी ज़्यादा आगे बढ़ करके थोड़ा सा ग्रेजुएशन तक के कोर्स में है, उन प्रोजेक्शंस को विशेष रूप से हम देखेंगे। हालाँकि फर्स्ट ग्रेड के सिलेबस में 12वीं क्लास के जितने Projection हैं वो ही पूछे जाना चाहिए, लेकिन क्योंकि Projection है, प्रक्षेप शब्द लिखा हुआ है सिलेबस में, इसलिए जो किताबें हैं उनके अंदर ग्रेजुएशन लेवल तक के जो Projection है उनमें से क्वेश्चन आए हुए हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करें दोस्तों Projection की, प्रक्षेप या Projection होता क्या है। तो सबसे पहले कोई भी फिल्म हो या कागज हो या किसी भी प्रकार से कोई भी आकृति, किसी कांच के ऊपर, दर्पण के ऊपर जो आकृति बनी हुई है, उस आकृति को प्रकाश की सहायता से या किसी और माध्यम से किसी पर्दे पर, दीवार पर अथवा कागज पर प्रदर्शित करना क्या कहलाता है? प्रक्षेप कहलाता है। प्रोजेक्टर जैसे होता है ना, हम प्रोजेक्टर से Projection करके कोई भी चीज देख सकते हैं। तो उस शब्द का अर्थ क्या है, Projection शब्द का अर्थ क्या है? किसी भी चित्र, किसी भी आकृति को जो किसी के ऊपर बनी हुई है उसको दीवार, पर्दे या समतल सतह के ऊपर दिखाना क्या कहलाता है? Projection कहलाता है। जबकि हम पढ़ क्या रहे हैं? मानचित्र प्रक्षेप पढ़ रहे हैं। तो मानचित्र प्रक्षेप क्या होते हैं इसको जानें थोड़ा सा। तो इसके अंदर ध्यान दें दोस्तों कि पृथ्वी है हमारी और पृथ्वी का प्रतिरूप है हमारा ग्लोब।
जो गोला है। तो यानी पृथ्वी के जो गोलाब है, यानी जो ग्लोब है हमारा, अथवा उसके किसी भाग पर, उसके कोई भी एक भाग है, पृथ्वी का कोई सा भी एक भाग ले लें, जैसे मान लीजिए अफ्रीका महाद्वीप ले लिया, एशिया महाद्वीप ले लिया हमने, अमेरिका महाद्वीप ले लिया, प्रशांत महासागर ले लिया, तो किसी भी एक भाग का, है ना, अक्षांश व देशांतर रेखाओं का जाल समतल सतह पर बनाया जाए। किस पर? जो अक्षांश रेखाएँ हैं और जो देशांतर रेखाएँ हैं उनके जाल को समतल सतह के ऊपर बनाना। समतल सतह बोर्ड हो सकता है, दीवार हो सकती है, कागज हो सकता है और कहीं पृथ्वी की सतह हो सकती है, कहीं पर भी उस भाग के अक्षांश और देशांतर रेखाओं के जाल को हम क्या कहते हैं? मानचित्र प्रक्षेप कहते हैं। और ये अक्षांश और देशांतर रेखाएँ बनने के बाद ही उस क्षेत्र का, पृथ्वी के उस भूभाग का मानचित्र उसके ऊपर बनाया जाता है। तो इस तरीके से मानचित्र बनाने के लिए बेसिक जो ढांचा चाहिए हमें, वो अक्षांश और देशांतर रेखाओं का जाल चाहिए। और उसी अक्षांश और देशांतर रेखाओं के जाल को जो समतल सतह पे बना हुआ रहता है उसे हम क्या कहते हैं? मानचित्र प्रक्षेप कहते हैं। तो विशेष रूप से अपने दिमाग में ये चीज बिल्कुल स्पष्ट कर लें कि जो भू ग्रिड है, अक्षांश और देशांतर रेखाओं के जाल को हम क्या कहते हैं? भू ग्रिड भी कहते हैं। और भू ग्रिड जो है उसको समतल सतह पे बनाना, जो कि एक ग्लोब के ऊपर है, जो काल्पनिक हमारा प्रतिरूप है पृथ्वी का ग्लोब, वो काल्पनिक प्रतिरूप है, और उस ग्लोब के ऊपर जो अक्षांश देशांतर रेखाओं के जाल जो थ्री डायमेंशन में बने हुए हैं, गोले के ऊपर बने हुए हैं, उनको समतल सतह पर बनाना एक मानचित्र प्रक्षेप कहलाता है। तो जो अक्षांश और देशांतर रेखाओं का भू ग्रिड हम समतल सतह पे बनाते हैं, तो निश्चित रूप से अब आप ग्लोब को फाड़कर एक समतल सतह पे बनाइए तो कहीं से वो फटेगा, कहीं से गैप रह जाएगा, कहीं से ओवरलैप होगा, अर्थात उसकी दिशा, उसकी आकृति और उसका क्षेत्रफल बदल जाएगा। तो समतल सतह पर जो भी मानचित्र बनाए जाते हैं यानी प्रक्षेप बनाए जाते हैं, उनके अंदर एक ही प्रक्षेप के अंदर सारे गुण सही सही नहीं होते हैं, अर्थात आकृति, अर्थात क्षेत्रफल और जो दिशाएँ हैं, दूरियाँ हैं, वो शुद्ध नहीं होती हैं। एक साथ तीनों चारों चीजें शुद्ध नहीं हो सकती, क्योंकि थ्री डायमेंशन रूप को आप टू डायमेंशन में बना रहे हैं, त्रिविमीय स्वरूप को आप दो विमीय स्वरूप में बना रहे हैं, और दो विमीय स्वरूप में आप बनाते हैं तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं त्रिविमीय स्वरूप जो एक गोले के रूप में है और उसको आप दो विमा पे बनाते हैं तो निश्चित रूप से ये अशुद्धताएँ आएँगी आएँगी। तो कोई भी प्रक्षेप एक साथ दिशा, दूरियों को और क्षेत्रफल को और आकृति को शुद्ध रूप में नहीं प्रदर्शित कर सकता। तो कुल मिलाकर के एक या दो गुण एक प्रक्षेप के अंदर रहेंगे तो दूसरे गुण अशुद्ध रहेंगे। तो इस तरीके से हम हर प्रक्षेप के बारे में देखेंगे कि किस प्रक्षेप में कौन से गुण सही हैं और उसकी क्या पहचान है और उसका उपयोग क्या हो सकता है। तो उपयोग के आधार पर हम गुण को निर्धारित करेंगे कि इस उपयोग के लिए चाहिए तो ये गुण वाला चाहिए, दूसरे उपयोग के लिए चाहिए तो दूसरे गुण वाला हमको शुद्ध गुण वाला चाहिए। तो चलिए देखते हैं हम। सबसे पहले हम बात करें दोस्तों कि जो Projection है वो ग्लोब पर जो बने अक्षांश और देशांतर रेखाओं के जाल को समतल सतह पर प्रदर्शित करने में किसी न किसी प्रकार की विकृति आ जाती है, यानी अवगुण आ जाता है, अशुद्धता आ जाता है। और ये विकृतियाँ मुख्यतः तीन प्रकार की हो सकती हैं, जैसा कि मैंने बताया। दिशा की विकृति हो सकती है, दिशा अशुद्ध हो जाए, आकृति अशुद्ध हो जाए, शेप अशुद्ध हो जाए या क्षेत्रफल अशुद्ध हो जाए। तो ये मुख्य रूप से तीन गुण, दिशा, आकृति और क्षेत्रफल, विशेष रूप से एक साथ शुद्ध नहीं हो सकते। इसका मतलब कि ये जो तीनों गुण हैं उनमें से कोई ना कोई एक गुण तो प्रक्षेप में रहेगा, लेकिन दूसरा गुण नहीं रहेगा। कुछ प्रक्षेप ऐसे होंगे जिसमें तीनों ही गुण नहीं रहेंगे, तीनों ही अशुद्ध हैं, लेकिन फिर भी प्रक्षेप बनाए गए। तो अलग-अलग समय पर प्राचीन काल से लेकर के अब तक जो प्रक्षेप बने, जिसके ऊपर विश्व का मानचित्र बनाया गया, उसके अंदर कई प्रकार के अवगुण विद्यमान हैं। चलिए देखते हैं कौन-कौन से क्षेत्रों के अंदर है। सबसे पहले हम बात करें दिशा का अवगुण। तो पृथ्वी के गोलाब की आकृति को, जब जो गोलाब है हमारा ग्लोब है, उसकी आकृति को चपटा करने पर या उसके अक्षांश व देशांतर रेखाओं के जाल को समतल कागज पर प्रदर्शित करने पर क्या हो जाता है, स्थानों की सापेक्षिक स्थिति और दिशा में विकृति आ जाती है, अशुद्धता आ जाती है। एक स्थान जिस स्थान पे रहना चाहिए वो थोड़ा ऊँचा नीचा हो जाता है या इधर टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है। तो इस तरीके से यदि सापेक्षिक स्थितियाँ चेंज हो गई तो दिशा की अशुद्धता आ गई ना, तो दिशा की अशुद्धता आ जाती है। इसी तरीके से हम देखें तो आकृति, आकृति की अशुद्धता कैसे आती है, यानी यदि किसी विधि के द्वारा दिशा शुद्ध रखने का प्रयास किया जाता है तो उसके आकार में विकृति आ जाती है, तो उसका आकार चेंज हो जाता है। और मान लीजिए जैसे हमारी फोटो है, तो एक तरफ से हमने दिशा शुद्ध करने की कोशिश की तो एक तरफ से दब जाता है या एक तरफ से उभार आ जाता है। तो इस तरीके से आकृति को शुद्ध करते हैं तो दिशा में अशुद्धता आ जाती है, दिशा को शुद्ध कर देते हैं तो आकृति में अशुद्धता आ जाती है। तो कुल मिलाकर के दिशा और आकृति को एक साथ शुद्ध नहीं हो पाता, तो इस कारण से इसमें कोई ना कोई जो गुण है वो अशुद्ध रह ही जाता है। तीसरी बात करें हम क्षेत्रफल के आधार पर, तो क्षेत्रफल जो है उसके आधार पर यदि हम बात करते हैं तो किसी विधि के द्वारा प्रक्षेप में दिशा व आकार में से कोई एक गुण बनाए रखा जाता है तो क्षेत्रफल के अंदर अशुद्धता आ जाती है। तो कुल मिलाकर के यदि हम दिशाओं को करते हैं या आकृति को शुद्ध करने की कोशिश करते हैं तो क्षेत्रफल के अंदर विकृति आ जाती है। तो कैसे भी कह, हम करें, एक ना एक जो गुण है वो तो अशुद्ध रहता ही है, और ज्यादातर प्रक्षेपों के अंदर दो गुण अशुद्ध रहते हैं, एक गुण ही शुद्ध आ पाता है। चलिए देखते हैं आगे। अब हम बात करें प्रक्षेप संबंधी आवश्यक और तथ्यों की, तो देखिए प्रक्षेप की किसी भी प्रक्षेप की रचना में मापक सबसे महत्वपूर्ण तथ्य है, क्योंकि बिना मापक के हम प्रक्षेप बना ही नहीं सकते। सबसे पहले तो हम मापक के आधार पर ही पृथ्वी का जो प्रतिरूप है ग्लोब बनाएँगे, और उस ग्लोब के ऊपर जो अक्षांश और देशांतर रेखाएँ बनेंगी उसी के आधार पर हमारा जाल बनेगा। तो क्योंकि प्रत्येक प्रक्षेप की रचना का आधार क्या है, मापक के अनुसार बना एक ग्लोब होता है। तो प्रक्षेप पहले तो ग्लोब बनेगा और ग्लोब के ऊपर जो अक्षांश देशांतर रेखाएँ खींची होंगी उनका प्रतिरूप जो है हम दो डायमेंशन में यानी किसी कागज या समतल सतह पे बनाएँगे, तब जाकर के वो प्रक्षेप हमारे हाथ में आएगा। तो कुल मिलाकर के सबसे पहले वो ग्लोब बनाने के लिए हमें मापक चाहिए होता है, आर एफ चाहिए होता है, यानी रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, निरूपक भिन्न मापक Scale हम पढ़ चुके हैं। तो निरूपक भिन्न हमारे को चाहिए, मापक हमको चाहिए, तो जिससे आधार पर वो जो प्रतिरूप है पृथ्वी का ग्लोब वो बन जाए। तो यदि हम पृथ्वी के वास्तविक आकार के अनुरूप एक ग्लोब बनाना चाहते हैं तो उसका अर्धव्यास क्या होगा? पृथ्वी का अर्धव्यास क्या होता है? इंच में देखते हैं तो इंच के अंदर हमारा क्या आ गया यहाँ 25 करोड़, तो 25 करोड़ इंच आ जाता है। या फिर सेंटीमीटर में देखते हैं तो ये आ जाता है चौसठ करोड़। और जेपी शर्मा की किताब और अन्य किताबों में ये चौसठ करोड़ एनसीईआरटी में लिया गया है, और जेपी शर्मा और अन्य किताबों के अंदर ये लिया गया है तिरसठ पॉइंट पांच करोड़, यानी तिरसठ करोड़ और पचास लाख। तो इस तरीके से ये जो लिया गया है दोनों ही प्रचलन में है, एनसीईआरटी के अंदर चौसठ करोड़ से, और जो जेपी शर्मा की किताब और बहुत सारी किताबें जो कॉलेज और उस पर चल रही है किताबें बोर्ड के अंदर, उसके अंदर तिरसठ करोड़ पचास लाख लिया गया है। तो जो औसत आकार लिया गया है, वैसे अपन औसत आकार पृथ्वी की जो त्रिज्या पढ़ते हैं वो कितना पढ़ते हैं? वो पढ़ते हैं छह हजार तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर, और उसको सेंटीमीटर में बदलेंगे तो एक लाख से गुणा करेंगे तो यह हमारा आ जाएगा, तो इसके निकट आ जाएगा। तो कुल मिलाकर के एनसीईआरटी के अंदर विशेष रूप से ध्यान रखिएगा दोस्तों, चौसठ करोड़ लिया गया है एनसीईआरटी की किताबों के अंदर, और राजस्थान के अंदर बहुत सारी किताबें ऐसी चल रही है जो कॉलेज लेवल पर हैं, जो जेपी शर्मा की किताब है, आरएल सिंह की किताब है, उसमें तिरसठ करोड़ पचास लाख लिया गया है। इसके आधार पर हम बनाते हैं। तो एक तो हमें मिलना चाहिए आरएफ, मान लीजिए हमको आरएफ मिला, आरएफ मिला एक अनुपात और बीस करोड़ हमें आरएफ मिल गया, तो एक अनुपात बीस करोड़ हमें आरएफ मिल गया। अब हम कैसे ग्लोब का एक प्रतिरूप बनाएँ, उसके लिए त्रिज्या हमको निकालनी पड़ेगी। जो प्रतिरूप बनेगा पृथ्वी का ग्लोब, उसकी त्रिज्या निकालेंगे तो उसकी ग्लोब की अर्धव्यास या त्रिज्या जो होगी उसमें पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास, अर्थात या तो ये लें या ये लें, तिरसठ करोड़ पचास लाख लें या चौसठ करोड़ लें, दोनों में से एक लेंगे। एनसीईआरटी के अनुसार चौसठ करोड़ लेंगे हम। और नीचे दिए गए जो मापक है, ये वाला जो मापक है, उसका जो हर है यानी डिनोमिनेटर है, ये डिनोमिनेटर है, ये न्यूमरेटर है, एक सेंटीमीटर बराबर दो करोड़ सेंटीमीटर इसमें आ रहा है तो दो करोड़ यहाँ पे नीचे रखेंगे। तो कुल मिलाकर के हमारे पास यदि हम चौसठ करोड़ ले रहे हैं तो चौसठ करोड़ बटावा दो करोड़ आ जाएगा, या बीस करोड़ है तो बीस करोड़ आ जाएगा। जो भी आरएफ इसमें दिया गया है वही आरएफ का हर जो है यहाँ पर हम रख देंगे। तो इससे जो आर आएगा, जो कैपिटल आर जिसको ग्लोब की त्रिज्या हम कहते हैं, ये कैपिटल आर आ जाएगा। इसके आधार पर ही आगे प्रोजेक्शंस बनते हैं। तो इस सबसे पहले हर प्रक्षेप के अंदर आर निकालना अनिवार्य होता है। तो इस आर के द्वारा ही आपका Projection बनेगा, बाकी का सारा कंस्ट्रक्शन होगा। चलिए आगे देखते हैं। अब हम देखें अक्षांश व देशांतर रेखाओं का अंतर। अब इसके अंदर देखिए, इस जाल में अक्षांश और देशांतर रेखाएँ खींचेगी। ग्लोब के ऊपर ग्लोब तो बना लिया हमने, त्रिज्या निकाल करके और अक्षांश देशांतर रेखाएँ बना ली। अब समतल सतह पर जो अक्षांश और देशांतर रेखाएँ बनेगी, उनका जाल बनेगा, उसके अंदर अक्षांश व देशांतर रेखाओं के बीच में जो अंतर होगा, एक एक डिग्री का अंतर, कभी-कभी अंतराल पंद्रह डिग्री दिया रहता है, कभी दस डिग्री दिया रहता है, कभी तीस डिग्री दिया रहता है। तो जो भी अंतराल दिया गया हो, उसका अंतराल हर प्रक्षेप के अंदर उस प्रक्षेप के गुण के आधार पर, रचना विधि के आधार पर अक्षांश और देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी अलग-अलग रहती है। कुछ प्रक्षेपों में समान भी रहती है, जैसे समदूरस्थ के अंदर अक्षांश और देशांतर रेखाओं की दूरी समान होगी, तो अक्षांश और कुछ में तो हर प्रक्षेप के अंदर ये जरूरी नहीं है कि वो अक्षांश और देशांतर रेखाओं की दूरी समान हो, अलग-अलग भी हो सकती है। अक्षांशों की दूरी जैसे बेलनाकार प्रक्षेप के अंदर मर्केटर प्रक्षेप है तो विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाएँगे तो बढ़ती जाएगी अक्षांशों के बीच की दूरी। अक्षांशों का अंतर तो पंद्रह डिग्री है, लेकिन जैसे जैसे हम ध्रुवों की तरफ जाते हैं तो अंतर बढ़ता जाता है, जबकि है तो पंद्रह डिग्री का ही अंतर कहने के लिए तो मान के आधार पर, लेकिन अंतर बढ़ता जाता है। तो इस तरीके से अलग-अलग आती है। तो गुण और जो रचना विधि है उसके आधार पर प्रक्षेपों के अंदर अक्षांशों के बीच की दूरी और देशांतरों के बीच की दूरी में परिवर्तन भी आते हैं। तो इस तरीके से हमको ध्यान रखना है। हालाँकि बुक के अंदर यहाँ पे लिखा हुआ है कि इस जाल के अंदर अक्षांत और देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी का अंतर समान होता है। हर प्रक्षेप में समान नहीं होता है, केवल समदूरस्थ प्रक्षेपों के अंदर ही समान होता है। तो ये विशेष ध्यान रखना है। अधिकांशतया अधिकांशतया प्रक्षेपों के अंदर अलग-अलग होता है। तो आता है, अब यहाँ ध्यान दें, प्रत्येक प्रक्षेप किसी न किसी भूभाग को प्रदर्शित करने के लिए बनाया जाता है। यानी पृथ्वी के संपूर्ण भूभाग यानी पूरे विश्व का मानचित्र बनाने के लिए भी प्रक्षेप बनाते हैं, या फिर किसी भूभाग, एक छोटे भूभाग को प्रदर्शित करने के लिए भी प्रक्षेप बनाते हैं। अब प्रक्षेपों की रचना के समय ये ध्यान रखा जाना चाहिए कि प्रक्षेप का विस्तार कितना दिया गया है। तो क्वेश्चन के अंदर जितना प्रक्षेप का विस्तार दिया गया है उतने ही अक्षांशों में और उतने ही देशांतरों के अंदर हमें प्रक्षेप का निर्माण करना चाहिए। तो ये विशेष रूप से ध्यान रखें दो तीन चीजें। एक तो आरएफ देंगे, एक अंतराल देंगे कि अक्षांश और देशांतर रेखाओं के बीच में अंतर कितना रखना है, और तीसरी चीज देंगे कि कितने अक्षांशों को प्रदर्शित करना है और कितने देशांतरों को प्रदर्शित करना है। या पूरे विश्व के लिए बनना, बनाना है तो पूरे 360 देशांतर और पूरे 90 और 90 180 विषुवत रेखा सहित 180 अक्षांश हमें प्रदर्शित करने पड़ेंगे। तो इस तरीके से हमें विशेष ध्यान रखना है प्रश्न की भाषा पर, प्रश्न की डिमांड के ऊपर कि क्या मांगा गया है, क्या रचना करनी है। तो रचना हमारे कोर्स में नहीं है। हाँ, रचना करने के बाद जो प्रक्षेप बन के आया वो प्रक्षेप की पहचान क्या है, उसका गुणधर्म क्या है और उसका उपयोग क्या है, इसमें से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आइए चलते हैं प्रक्षेपों के बाद प्रक्षेपों के वर्गीकरण पर। तो प्रक्षेपों का वर्गीकरण या type of projection, classification of projection की बात करते हैं तो बहुत सारे तरीके से प्रक्षेपों का निर्माण किया जाता है और उन्हीं के आधारों पर हम तीन आधार लेते हैं जिनके आधारों पर प्रक्षेप को वर्गीकृत किया जाता है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करें दोस्तों, तो सबसे पहले देखिए आप प्रकाश के प्रयोग के आधार पर, प्रकाश के प्रयोग के आधार पर जो प्रक्षेपों का निर्माण किया जाता है वो है संदर्श प्रक्षेप। संदर्श का मतलब प्रकाश की सहायता से बना हुआ प्रक्षेप, और असंदर्श प्रक्षेप जो कि प्रकाश की सहायता से नहीं बनता। अर्थात कुछ प्रक्षेप ऐसे भी हैं जो किसकी सहायता से बनते हैं, गणितीय विधि या ग्राफिकल मेथड से बनते हैं, उसमें प्रकाश की कोई आवश्यकता नहीं होती है। तो ऐसे प्रक्षेपों को रूढ़ प्रक्षेप भी हम कह देते हैं, असंदर्श प्रक्षेप भी कहते हैं। तो इस तरीके से असंदर्श आ गया यानी पर्सपेक्टिव, जिसमें प्रकाश की सहायता की आवश्यकता होगी, वो प्रक्षेप हमारा क्या होगा, वो प्रक्षेप होगा संदर्श या Perspective Projection. और Non-perspective Projection यानी असंदर्श प्रक्षेप जो होगा वो उसमें प्रकाश की कोई आवश्यकता नहीं होती है, तो वो क्या कहलाता है, असंदर्श प्रक्षेप कहलाता है। तो संदर्श और असंदर्श ये ध्यान रखना है हमें। अब इसके अंदर हम बात करें दोस्तों रचना विधि के अनुसार प्रक्षेप कितने प्रकार के होते हैं, तो इसके अंदर देखिए रचना विधि के अनुसार शंकु प्रक्षेप, बेलनाकार प्रक्षेप, खमध्य प्रक्षेप और रूढ़ प्रक्षेप। शंकु प्रक्षेप का मतलब Conical Projection, बेलनाकार का Cylindrical Projection और Zenithal Projection खमध्य प्रक्षेप को, और रूढ़ प्रक्षेप हम कहते हैं Conventional Projection. तो ये Conventional Projection जो होते हैं ज्यादातर मैथमेटिकल या आरेखीय विधि से, ग्राफिकल मेथड से बनते हैं। बाकी खमध्य प्रक्षेप, बेलनाकार प्रक्षेप और शंकु प्रक्षेप जो हैं प्रकाश की सहायता से भी बना सकते हैं और ये ग्राफिकल मेथड के आधार पर भी बनाए जा सकते हैं। तो इस तरीके से इसके अंदर संदर्श और असंदर्श होते हैं। चलिए आगे देखते हैं हम प्रक्षेपण तल की स्थिति के अनुसार जो खमध्य प्रक्षेप है उसके अंदर आप ध्यान दें, खमध्य प्रक्षेप है उसमें विशेष रूप से उसके अंदर और बेलनाकार प्रक्षेप में भी, और जो प्रक्षेपण तल है यानी जो हमारा कागज है, जो सतह है, वो कहां पर स्थित है, ग्लोब के ऊपर कहां टच कर रहा है। खमध्य प्रक्षेप के अंदर या तो ध्रुव पे टच करेगा, हमारे यहाँ कोर्स में ध्रुवीय खमध्य प्रक्षेप ही है, भूमध्य रेखीय या त्रियक नहीं है, तो उसके आधार पर देखना है। नेत्र की स्थिति के आधार पर, अर्थात नेत्र की स्थिति या प्रकाश स्रोत के आधार पर, प्रकाश का स्रोत कहां पर स्थित है, जो प्रकाश का स्रोत है वो कहाँ पर स्थित है उसके अनुसार नेत्र की स्थिति जहाँ से हम देख रहे हैं ग्लोब को वो, या फिर जहाँ से प्रकाश डाला जा रहा है ग्लोब के ऊपर, एक ही बात है। तो दोनों एक ही रूप में है। कुछ लोग इसको प्रकाश का स्रोत लिखते हैं, कुछ लोग नेत्र का स्थिति लिखते हैं। तो इस तरीके से हमारा आता है। तो सबसे पहले हम देखें प्रक्षेपण तल की स्थिति के अनुसार, जो प्रक्षेपण तल है उसकी स्थिति के अनुसार कौन-कौन से प्रक्षेप होंगे। तो प्रक्षेपण तल के अंदर यानी कागज या सतह हमारी कहाँ टच कर सकती है, ध्रुव पे टच कर सकती है, तो ध्रुवीय का मध्य प्रक्षेप हो जाएगा। इसी तरीके से विषुवत रेखा और ध्रुव के अलावा कहीं पर भी टच करे, पूरे ग्लोब में कहीं पर भी टच करे, केवल ध्रुव पे नहीं करनी चाहिए और विषुवत रेखा पे नहीं करनी चाहिए, तो ऐसे को हम क्या कहते हैं, त्रियक खमध्य प्रक्षेप। उसके बाद देखें ऑब्लिक, इसको कहते हैं, इसको कहते हैं ध्रुवीय को पोलर, इसको कहते हैं ऑब्लिक। अब यहाँ पे देखें तो विषुवत रेखा पे टच कर सकती है, जैसे बेलनाकार प्रक्षेपों में विषुवत रेखा पे टच करते हैं, या खमध्य प्रक्षेप में भी विषुवत रेखा पे कागज को टच कराया जा सकता है एक बिंदु पर, तो वो उसको कहते हैं हम इक्विटोरियल केस या विषुवत रेखीय खमध्य प्रक्षेप। तो इसके अंदर तीन स्थितियां आ गई कि जो प्रक्षेपण तल है, जो सतह है, वो कहाँ पर ग्लोब को स्पर्श कर रही है, कहाँ पर टच कर रही है, उसके आधार पर तीन भागों के अंदर बांटते हैं। एक ध्रुवीय, दूसरा तिर्यक। तिर्यक का मतलब ध्रुव और विषुवत रेखा के अलावा कहीं भी टच कर दे पूरे संसार में, पूरे ग्लोब पर, और विषुवत रेखा पे टच करें तो विषुवत रेखीय हो ही जाएगा, ध्रुव पे टच करें तो ध्रुवीय हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा ये तीन आधारों पर हो जाएगा प्रक्षेपण तल के आधार पर। अब हम बात करें नेत्र के स्थान या प्रकाश के स्रोत के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं प्रक्षेप। तो यहाँ पर देखें केंद्रक या नोमोनिक प्रक्षेप। इसके अंदर विशेष ध्यान दें दोस्तों कि केंद्रीय या नोमोनिक जो प्रक्षेप है ये विशेष रूप से प्रकाश का जो स्रोत है या नेत्र जो है वो पृथ्वी के केंद्र यानी ग्लोब के केंद्र में होगा, और ग्लोब के केंद्र से जैसे अक्षांश और देशांतर रेखाएं दिखाई देती हैं उस आधार पर ही प्रक्षेप का निर्माण किया जाएगा। यानी वहां से प्रकाश का स्रोत डाला जाएगा, प्रकाश की किरणें जैसे अक्षांश देशांतर रेखाओं की छाया कागज पे बनाएगी उसी आधार पर यह बनेगा, तो इसको कहते हैं नोमोनिक या केंद्रक। इसके बाद त्रिविमी प्रक्षेप, अर्थात प्रति ध्रुव पर, यानी उत्तरी ध्रुव के ऊपर यदि कागज को स्पर्श कराया है तो दक्षिणी ध्रुव से हम प्रकाश डालते हैं। यदि हम 180 डिग्री देशांतर रेखा पर, विषुवत रेखा के ऊपर यदि हमने कागज को टच कराया है तो फिर हम जीरो डिग्री ग्रीनविच रेखा से प्रकाश डालेंगे, यानी प्रतिध्रुव स्थिति से हम प्रकाश डालेंगे, तो उसको कहते हैं त्रिविमीय। इसके बाद लंबकोणीय, तो लंबकोणीय के अंदर हम अनंत से प्रकाश डालते हैं और प्रकाश की किरणें अर्थात ग्लोब को हम अनंत से देखते हैं और प्रकाश की जो किरणें हैं, हमारी आंखों की दृष्टि की जो किरणें हैं, वो ग्लोब के समानांतर जाती है।
तो समानांतर रखने के लिए लंब कोणीय के अंदर प्रकाश का स्रोत जो है अनंत पे रखा जाता है और वो बिल्कुल समानांतर किरणें उसके अंदर आती हैं। तो इस तरीके से हम चित्रों के द्वारा भी इसको देखेंगे। चलिए आगे देखते हैं। अब गुण के आधार पर हम बात करते हैं। तीसरा जो आधार है वो गुण है, और जहाँ पर शुद्धता हो, गुण का मतलब यथाकृतिक, ये ऑर्थोमॉर्फिक, यथाकृति के अंदर मतलब आकृति शुद्ध होगी। उस प्रक्षेप के अंदर जो भी मानचित्र बनाया जाएगा, किसी भी देश का कहीं का भी बने, ध्रुवों से लेकर के विषुवत रेखा तक और विषुवत रेखा से लेकर दक्षिणी ध्रुव तक, पूरा किसी भी क्षेत्र का मानचित्र बने, आकृति शुद्ध होगी। तो ऐसे प्रक्षेप को हम क्या कहेंगे? यथाकृतिक या ऑर्थोमॉर्फिक कहेंगे। इंग्लिश का टर्म भी ध्यान रखिएगा, विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। इसके बाद देखें समक्षेत्रफल, होमोलोग्राफिक। जिस क्षेत्र, जिस प्रक्षेप में होमोलोग्राफिक शब्द या समक्षेत्रफल का है, इसका मतलब उस प्रक्षेप के अंदर जो भी हम मानचित्र बना रहे हैं उनमें क्षेत्रफल की शुद्धता है। समक्षेत्रफल का मतलब क्षेत्रफल की शुद्धता है। और शुद्ध दिशा, जिसमें दिशाओं की शुद्धता है, उसको हम कहते हैं एजीमुथल। अर्थात उस प्रक्षेप के अंदर जो भी मानचित्र बनेगा, जो भी स्थान बनेंगे और स्थानों की लोकेशन लगेगी, उसके अंदर दिशाओं की शुद्धता है, तो उसको कहते हैं एजीमुथल। तो ये विशेष रूप से इन प्रकारों को हमें विशेष ध्यान रखना है। और यहाँ से प्रश्न आता है, शुद्ध दिशा प्रक्षेप किसे कहते हैं? एजीमुथल को, यानी दिशा की शुद्धता होती है एजीमुथल प्रक्षेप में या दिगंशी प्रक्षेप के अंदर। और समक्षेत्रफल में होमोलोग्राफिक शब्द आता है जिसमें क्षेत्रफल की शुद्धता होती है। तो इसी तरीके से हम ध्यान रखेंगे और यहाँ प्रकाश के स्रोत के आधार पर इन चीजों को ध्यान रखेंगे और इनकी इंग्लिश का टर्म भी ध्यान रखेंगे। चलिए औरों का इंग्लिश का टर्म जैसे जैसे प्रकार आते जाएँगे हम देखते जाएँगे। चलिए आगे देखते हैं। अब एक प्रश्न देखते हैं कि एक एजीमुथल दिगंशी प्रक्षेप में कौन सा गुण सही प्रदर्शित किया जाता है। अब ये बताएँ कि एजीमुथल प्रक्षेप में कौन सा गुण सही प्रदर्शित किया जाता है। एजीमुथल का मतलब शुद्ध दिशा, दिगंशी, दिगंशी का मतलब शुद्ध दिशा, यानी दिशाओं की शुद्धता होती है एजीमुथल के अंदर। ये ध्यान रखना है विशेष रूप से। होमोलोग्राफिक में क्षेत्रफल की और ऑर्थोमॉर्फिक में आकृति की शुद्धता होती है, तो ये विशेष ध्यान रखना है। चलिए आगे देखते हैं। और दूरियों के लिए इक्विडिस्टेंट आता है, यानी डिस्टेंस इक्वल होती है। चलिए आगे देखते हैं। अब ये दिशाएँ की शुद्धता आ जाएगा। अब हम बात करें संदर्श और असंदर्श प्रक्षेपों की, पहला आधार। तो इसके अंदर देखें संदर्श प्रक्षेप क्या होते हैं, पर्सपेक्टिव यानी प्रकाश की सहायता से बनाए जाते हैं, और Non-perspective प्रकाश की सहायता के बिना गणितीय विधियों से या ग्राफिकल मेथड से कुछ से बनाए जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अब हम इसमें बात करें कि प्रकाश की सहायता से बनाए जाने वाले प्रक्षेपों को संदर्श प्रक्षेप कहते हैं, परिभाषा देख चुके हैं हम।
इन प्रक्षेपों को ग्लोब पर बने जो अक्षांश और देशांतर रेखाओं का जाल है, यानी हम कांच का ग्लोब ले लें यदि, और अक्षांश देशांतर रेखाएँ उस पर बना दें, जितने अंतराल पे हमें चाहिए उतने अंतराल पे बना दें। मान लीजिए एक एक डिग्री के अंतराल पे चाहिए तो एक एक डिग्री के अंतराल पे बना दें, पंद्रह डिग्री के अंतराल पे चाहिए तो पंद्रह डिग्री, बीस डिग्री चाहिए तो बीस डिग्री और तीस डिग्री चाहिए तो तीस डिग्री के अंतराल पर, तीस तीस डिग्री के अंतराल पे बना दें और उस पर प्रकाश डालें केंद्र से, प्रतिध्रुव से या अनंत से। तो जो छाया कागज़ पे पड़ेगी अक्षांश देशांतर रेखाओं की, कांच के ग्लोब पे बनी हुई आकृति जो भी अक्षांश देशांतर रेखाओं की है उसकी छाया पड़ेगी, वैसा का वैसा प्रतिरूप हमें मिलेगा अक्षांश और देशांतर रेखाओं का जाल, और वही हमारा क्या होगा, प्रक्षेप होगा। तो इसके अंदर देखें तो जाल पर किसी निश्चित स्थान से प्रकाश डालने पर समतल कागज़ के ऊपर अक्षांश देशांतर रेखाओं की पड़ने वाली छाया छायाओं के अनुसार बनाया जाता है। अर्थात हम ये अज्यूम करते हैं कि इस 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 जगह पर ये छाया पड़ रही है और उसी जगह पर वो लाइन खींची जाती है कागज़ पर। तो इस तरीके से प्रकाश के स्रोत के आधार पर जो प्रक्षेप बनते हैं वो छायाओं के आधार पर बनते हैं, ये कल्पना की जाती है और वास्तव में उसी रूप के अंदर उसको बनाया भी जाता है, उन विधियों से बनाया भी जाता है। अब देखें कि प्रक्षेपों के लिए प्रकाश किरणें तीन स्थानों से आने की कल्पना की जाती है। जैसा हमने बात की थी, केंद्रक में या नोमोनिक के अंदर, पृथ्वी के केंद्र से यानी ग्लोब के केंद्र से, क्योंकि ग्लोब से ही बनाएँगे हम, पृथ्वी के केंद्र में तो जा नहीं सकते, तो ग्लोब के केंद्र में, या फिर प्रतिध्रुवस्थ उत्तरी ध्रुव पे कागज़ स्पर्श कर रहा है तो दक्षिणी ध्रुव से, और दक्षिणी ध्रुव पे कागज़ स्पर्श कर रहा है तो उत्तरी ध्रुव से, ऐसे प्रतिध्रुव की स्थिति से हम प्रकाश डालेंगे। दूसरी कंडीशन आ गई। और तीसरी कंडीशन आती है लंबकोणीय, यानी अनंत से प्रकाश आ रहा है, समानांतर किरणें आ रही हैं प्रकाश की, और जो छाया कागज़ के ऊपर अक्षांश देशांतर रेखाओं की पड़ रही है उसके आधार पर बनाया जाता है। तो देखते हैं इनको। तो इस प्रकार जो रचना है वो ज्यामितीय अथवा आलेखी विधि से की जाती है। विशेष ध्यान रखना है, ज्यामितीय या आलेखी विधि से जो भी प्रक्षेपों की रचना की जा रही है उसमें से अधिकांश प्रक्षेप जो हैं वो संदर्श प्रक्षेप होते हैं, अर्थात प्रकाश की किरणें जिस तरीके से चलती है उस तरीके से उसकी हाँ, प्रक्षेप की रचना की जाती है। तो सबसे पहले हम बात करें केंद्रक या नोमोनिक। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों, मान लीजिए ये हमारा ग्लोब है, गोला, और केंद्र से light आ रही है। तो केंद्र से light आ रही है और कागज़ हमारा यहाँ विषुवत रेखा पर यहाँ टच कर रहा है। तो कागज़ जब विषुवत रेखा पर यहाँ टच कर रहा है तो यहाँ से जो भी light आएगी, जितने डिग्री का ये अक्षांश है वो यहाँ पर टच करेगा, देशांतर है वो यहाँ पे टच करेगा। तो इस बिंदु से कागज़ के ऊपर अक्षांश और देशांतर रेखाएँ गुजरेंगी। तो इस तरीके से केंद्र से आता हुआ प्रकाश की किरणें जिन जिन अक्षांश देशांतर रेखाओं की छाया कागज़ पे बनाती है वो छाया हमारे को एक प्रक्षेप के रूप में मिल जाएगी। उस प्रक्षेप को हम कहेंगे केंद्रक या नोमोनिक प्रक्षेप। जी साइलेंट होता है, इसका शब्द प्रोनाउंसिएशन स्पेलिंग तो जी से लिखी जाती है, जी ए जो है ना, G N O N M O N I C, लेकिन ग्नोमोनिक नहीं कहते इसको, नोमोनिक कहते हैं, जी साइलेंट रहता है। चलिए आगे देखते हैं। जब त्रिविमी प्रक्षेप हो, स्टीरियोग्राफिक हो। स्टीरियोग्राफिक के अंदर प्रकाश का स्रोत जो है प्रतिध्रुव होता है, यानी विषुवत रेखा पर भी यदि एक साइड में मान लीजिए ग्रीनविच रेखा पर कागज टच कर रहा है तो अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा जो हमारी 180 डिग्री का देशांतर है वहां से प्रकाश डाला जाएगा विषुवत रेखा से। दोनों ही विषुवत रेखा पे ही होंगे लेकिन प्रतिध्रुव पे होंगे, तो वहां से प्रकाश गिरेगा। तो जैसे जैसे किरणें आती जा रही हैं, जिन जिन अक्षांश देशांतर को छू करके कागज पे छाया आ रही है, तो वो छाया हमें उस प्रक्षेप की दिखाई देगी, यानी अक्षांश और देशांतर रेखाओं का जाल दिखाई देगा। इसी तरीके से हम बात करें तो मान लीजिए वही विषुवत रेखा के एक पॉइंट पर कागज छू रहा है और अनंत से प्रकाश आ रहा है, लंबकोणीय ना, अनंत से प्रकाश आ रहा है, ऑर्थोग्राफिक क्षेत्र है, तो किरणें बिल्कुल समानांतर आती है, अनंत से मानते हैं तो समानांतर किरणें आती है प्रकाश की, और समानांतर किरणें जिस तरीके से प्रक्षेप कागज के ऊपर अक्षांश देशांतर रेखाओं की छाया बनती है उसे हम कहते हैं लंबकोणीय या ऑर्थोमॉर्फग्राफिक, ऑर्थोग्राफिक Projection. तो ये विशेष ध्यान रखना है, छाया के आधार पर तीन प्रकार का हो गया, या तो अनंत से प्रकाश आएगी किरणें, या अनंत से हम देखेंगे, या प्रतिध्रुव से देखेंगे, या प्रतिध्रुव के पॉइंट से प्रकाश की किरणें आएंगी। नेत्र का स्थान हो सकता है या प्रकाश का स्रोत हो सकता है, कुछ भी बोलें। हाँ, इसका मतलब यहां से हमें देख रहे हैं प्रकाश का स्रोत यहाँ पे आ रहा है। इसके बाद केंद्र से हो सकती है। तो ये तीन ही जगह है जहां से प्रकाश का स्रोत हो सकता है। चलिए आगे देखते हैं। अब हम बात करें कि असंदर्श प्रक्षेप जो होते हैं, Non-perspective प्रक्षेप होते हैं, वो गणितीय विधियों के द्वारा बनाए जाते हैं। तो विशेष रूप से ध्यान रखना है कि जो गणितीय विधियों से जो प्रक्षेप बनाए जाते हैं जिसमें प्रकाश की कोई सहायता नहीं ली जाती, उसे हम असंदर्श प्रक्षेप कहते हैं। शुद्ध दिशा, शुद्ध आकृति अथवा शुद्ध क्षेत्रफल की रचना के लिए भिन्न भिन्न गणितीय विधियां काम में ली जाती हैं। तो इस तरीके से किसी एक चीज को चीज को शुद्ध रखने के लिए हम विशेष गणितीय विधियों का उपयोग करते हैं, जिससे किसी में आकृति शुद्ध हो जाती है, किसी में क्षेत्रफल शुद्ध हो जाता है, किसी में दिशाएं शुद्ध हो जाती हैं। तो ये विशेष हमें ध्यान देना है। चलिए आज स्टार्ट करते हैं दोस्तों। हम रचना विधि के आधार पर जो प्रक्षेप हैं उनमें से शंकु प्रक्षेप आज हम पढ़ेंगे। तो तीन प्रकार से हम बात करें, चार प्रकार जो रचना विधि के आधार पर, एक तो शंकु प्रक्षेप है, Conical Projection, दूसरा खमध्य प्रक्षेप है जिसको Zenithal Projection हम इंग्लिश में कहते हैं, और तीसरा बेलनाकार प्रक्षेप है, Cylindrical Projection है, और चौथा रूढ़ प्रक्षेप यानी Conventional Projection है। तो ये चारों प्रक्षेप हम पढ़ेंगे, एक एक करके हम देखते हैं। आज हम शंकु प्रक्षेप पे चलते हैं। शंकु क्या होता है? तो आइस का, आइसक्रीम का कोन आपने सभी ने खाया होगा। तो जो कोन खाते हैं वो सॉफ्टी या कोन जो खाते हैं वो शंकु प्रक्षेप के रूप में होता है। तो चलिए देखते हैं हम। सबसे पहले हम ग्लोब को देखें। जो भी मापक के आधार पर ग्लोब बनेगा उस ग्लोब को कागज के शंकु से ढका जाता है। इसके अंदर कल्पना ये की जाती है जो हमारे कागज का शंकु है वो इस ग्लोब को ढक रहा है।
हमारा जो कागज़ का शंकु है वो क्या कर रहा है, इस ग्लोब को ढक रहा है। तो ग्लोब के ऊपर से जो प्रकाश आ रहा है और इस अक्षांश देशांतर रेखाओं की जो छाया यहाँ पे गिर रही है, वो अक्षांश देशांतर रेखाओं की छाया के आधार पर कागज़ के ऊपर उसको बनाया जाए और फिर शंकु को काटकर उसको समतल किया जाए। शंकु को काटकर हम समतल करें तो कुछ कुछ हमें त्रिभुजाकार रूप में और कुछ रेखाएँ वक्राकार रूप में दिखेंगी, देशांतर रेखाएँ हमको सीधी सीधी दिखेंगी। तो इस तरीके से हम शंकु प्रक्षेप के अंदर विभिन्न प्रकार को पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं कि शंकु प्रक्षेप के अंदर जो शंकु प्रक्षेप है वो कितने प्रकार के हम पढ़ने वाले हैं। इसके अंदर सरल शंकु या सिंपल Conical Projection हम लोग पढ़ने वाले हैं, जिसमें एक मानक अक्षांश वाला साधारण जो शंकु प्रक्षेप होता है उसमें एक मानक अक्षांश होता है, अर्थात जो कागज़ का ग्लो, जो कागज़ का शंकु है वो ग्लोब को एक अक्षांश के ऊपर स्पर्श करता है। तो इस तरीके से एक मानक अक्षांश हो जाता है और वो अक्षांश क्या कहलाता है, मानक अक्षांश कहलाता है। इसी तरीके से देखें दो मानक अक्षांश वाले शंकु प्रक्षेप, Two standard parallel, इसके अंदर कागज़ को इस तरीके से माना जाता है कि ग्लोब के अंदर से प्रवेश कर रहा है, अर्थात दो अक्षांशों पर कागज़ टच कर रहा है। तो इसको देखेंगे हम चित्र के द्वारा भी। फिर आता है बॉन प्रक्षेप, रिगोबर्ट बॉन ने सबसे पहले बनाया था, उन्हीं के नाम के आधार पर रखा गया। बहुशंकु प्रक्षेप यानी बहुत सारे शंकुओं से बना हुआ प्रक्षेप बहुशंकु प्रक्षेप कहलाता है। और एक प्रक्षेप है जो बहुशंकु का ही संशोधित रूप है, इसको हम कहते हैं अंतरराष्ट्रीय प्रक्षेप, जिस पर स्थलाकृतिक मानचित्र बनाए जाते हैं विश्व के। तो चलिए आगे देखते हैं एक एक लेकर के। शंकु प्रक्षेप के अंदर कुछ विशेष बातें ध्यान रखनी है आपको। तो इसके अंदर देखें, जिस अक्षांश वृत्त पर कागज़ का शंकु ग्लोब को स्पर्श करता है, ये विशेष ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जिस अक्षांश वृत्त पर कागज़ का शंकु, वृत्त पर कागज़ का जो शंकु है वो ग्लोब को स्पर्श करता है, उसे मानक अक्षांश कहते हैं, स्टैंडर्ड पैरेलल कहा जाता है। तो इसको विशेष ध्यान रखिएगा कि मानक अक्षांश किसको कहते हैं। कागज़ का बेलन हो, बेलनाकार प्रक्षेप में जिस पर स्पर्श करेगा उसको मानक कहेंगे। शंकु प्रक्षेप के अंदर कागज़ का जो शंकु है ग्लोब के जिस अक्षांश के ऊपर स्पर्श करता है वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है मानक अक्षांश। ये विशेष ध्यान देना है। और संशोधित शंकु प्रक्षेपों में मानक अक्षांश की संख्या एक से अधिक होती है। तो संशोधित जितने भी शंकु प्रक्षेप होते हैं, बहुशंकु प्रक्षेप हो या अंतर्राष्ट्रीय प्रक्षेप हो, उसके अंदर जो मानक अक्षांश है वो अलग अलग होते हैं, यानी एक से ज्यादा, और सभी अक्षांशों को भी मानक अक्षांश बनाया जा सकता है, जैसे ही बहुशंकु प्रक्षेप में बनाते हैं। इस प्रक्षेप पर समस्त पृथ्वी का मानचित्र नहीं बन सकता, क्योंकि कागज़ का शंकु एक ही गोलार्ध को ढक सकता है, एक ही गोलार्ध को ढकता है, एक ही गोलार्ध के अंदर छाया आ सकती है, दूसरे गोलार्ध की छाया इसके ऊपर नहीं आ पाती है। तो इस तरीके से हम बात करें तो समस्त जो पृथ्वी है उसमें मानचित्र नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि इसके अंदर विषुवत रेखा को शुद्ध नहीं दिखाया जा सकता है। तो जो भी हमारा शंकु प्रक्षेप है इसके अंदर विषुवत रेखा बन नहीं सकती। विषुवत रेखा पर यदि कागज का शंकु बनता है, स्पर्श करता है, तो वो बेलन हो जाता है, शंकु नहीं रहता है फिर। चलिए आगे देखते हैं। ये प्रक्षेप शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों के लिए विशेष रूप से उपयोगी होता है। अर्थात शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र कहाँ पर है? मध्य अक्षांशों में। और मध्य अक्षांशों का ही, क्योंकि कागज का शंकु मध्य अक्षांशों में ही ग्लोब को स्पर्श करता है, तो मध्य अक्षांशों का ही मानचित्र के लिए ये उपयोगी रहता है। तो मध्य अक्षांशों में अधिक शुद्धता रहती है, इसलिए ये उपयोगी रहता है। तो विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा, कागज का जो शंकु है वो अक्षांशों के मध्यवर्ती भाग में, यानी 40-45 अक्षांशों के आसपास, 50 से 60 अक्षांशों के आसपास, यानी कुल मिलाकर के 30 से 60 अक्षांशों के बीच का जो क्षेत्र है वहां पर स्पर्श कराया जा सकता है आसानी से। अर्थात इन्हीं क्षेत्रों का जो मानचित्र है वो इस पर बनाया जा सकता है। तो ये विशेष ध्यान देने की बात है कि Conical Projection होगा तो वो शीतोष्ण कटिबंध के लिए होगा, मध्य अक्षांशों के लिए होगा, यानी 30 से 60 डिग्री अक्षांश, गोलाब को, गोलार्ध कोई सा भी हो, यानी नीचे दक्षिणी गोलार्ध हो सकता है, उत्तरी गोलार्ध हो सकता है, लेकिन अक्षांश मध्यवर्ती रहेंगे। ये विशेष ध्यान देना है। तो ये मध्यवर्ती अक्षांशों का कोई भी उपयोग यदि हमें लेना है तो अलग अलग शुद्धता वाले, आकृति की शुद्धता, क्षेत्रफल की शुद्धता, दिशाओं की शुद्धता वाले शंकु प्रक्षेपों को चुनना पड़ेगा। चलिए देखते हैं कि किस तरीके से है। तो सबसे पहले हम बात करें एक एक शंकु प्रक्षेप को लेकर, एक मानक अक्षांश वाला शंकु प्रक्षेप। तो एक मानक अक्षांश वाला जिसको कहते हैं one standard parallel simple conical projection, इसकी पहचान की बात करें, रचना विधि, रचना विधि तो आ, हम लोग कक्षाओं में पढ़ते ही पढ़ते हैं। तो रचना विधि के आधार पर यदि हम बात करें तो इसके अंदर इसकी जो रचना होती है, इसके अंदर माना जाता है कि एक अक्षांश के ऊपर, ग्लोब के एक अक्षांश के ऊपर कागज को स्पर्श कर रहा है शंकु, तो वहां स्पर्श कराकर उसकी छाया प्रक्षेप की लेकर के और इस तरीके से अक्षांश रेखाएं जो होगी वो वक्राकार होंगी, एक ही केंद्र से खींची हुई वक्राकार रेखाएं होंगी और देशांतर रेखाएं एक केंद्र से विकिरित विकिरण के रूप में सीधी सीधी रेखाएं होंगी। तो इस तरीके से इसकी रचना हम लोग कर देते हैं। रचना की अलग अलग विधियां होती है, आर निकाला जाता है, फिर अक्षांश और देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी निकाली जाती है और ध्रुव से मानक अक्षांश की दूरी निकालते हैं हम लोग। तो इस तरीके से ग्राफिकल मेथड के द्वारा हम इसको बना लेते हैं। तो बनाना महत्वपूर्ण नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर कंपटीशन एग्जाम्स के अंदर इसकी पहचान महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले हम बात करें पहचान की, तो देखिए अक्षांश वृत्त क्या है, शंकु शीर्ष को केंद्र मानकर खींचे जाते हैं। अच्छा, अर्थात समान दूरी पर अक्षांश वृत्त जो है वो समान दूरी पर, एक अक्षांश से दूसरे अक्षांश के बीच की दूरी समान होगी। तो ये एक समान दूरी है, अलग अलग इसके अंदर आ रहा है। मान लीजिए इसके अंदर 15 डिग्री का अंतर है तो 15-15 डिग्री के अंतर पर अक्षांश रेखाएं बनाई गई हैं। तो ये दूरियां जो है अक्षांश रेखाओं के बीच की समान है और एक ही केंद्र से खींचे गए वृत्तों के चाप ये हैं। तो अर्थात अक्षांश वृत्त क्या है? संकेंद्रीय वृत्तों के चाप हैं। तो इसके अंदर विशेष ध्यान देना है, अक्षांशों के बीच की दूरी समान रहती है एक मानक में। दूसरा अक्षांश जो है एक केंद्र से खींचे हुए, एक शंकु, शंकु के केंद्र से खींचे हुए वृत्त के चाप के समान दिखाई देते हैं। तो ये हमें विशेष ध्यान रखना है। और अक्षांशों के बीच की दूरी समान होती है। तीन बातें हमने की। अब इसके अंदर आगे बात करें तो पहचान के अंदर देशांतर रेखाएँ कैसे दिख रही हैं? एक केंद्र से विकिरण के समान, सीधे सीधे विकिरण के समान विकिरित देशांतर रेखाएँ दिख रही हैं। केंद्र जो शंकु का केंद्र है, यहाँ पर सारी देशांतर रेखाएँ मिल रही है। और जैसे जैसे हम विषुवत रेखा की ओर जा रहे हैं तो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी बढ़ रही है। तो ये विशेष ध्यान देना है। अक्षांश वृत्त और देशांतर रेखाएँ एक दूसरे को समकोण पर काटती हैं। अर्थात मान लें एक यदि ये वृत्त माने, पूरा ये वृत्त मान लें एक बार के लिए अपन, तो वृत्त की जो त्रिज्या होती है, वृत्त की परिधि पर जो भी विकिरण केंद्र से जाता है वो उसके ऊपर परिधि के ऊपर क्या बनाता है? 90 डिग्री का कोण। तो सारा यहाँ पे देखें, सारे के सारे देशांतर एक तरीके से जो वृत्तों के चाप हैं, एक ही केंद्र से खींचे गए वृत्तों के चाप हैं, उन वो परिधि है एक तरीके से, तो वो परिधि है तो वहाँ पर क्या बनाएँगे? 90 डिग्री का कोण। अर्थात ये वाला कोण यहाँ पर यदि स्पष्ट लाइन अपन खींचे तो ये और ये कोण जो होगा, या ये और ये कोण जो होगा वो 90 डिग्री का होगा। अर्थात अक्षांश और देशांतर रेखाओं के बीच का कोण देखने से पता चल रहा है कि 90 डिग्री का है। अब प्रत्येक अक्षांश वृत्त पर देशांतर रेखाओं की दूरी समान है। अर्थात हम बात करें तो यहाँ पर यदि हम बात करें कि ये 30 डिग्री का अक्षांश है तो 30 डिग्री के अक्षांश पर 75 डिग्री का पूर्वी देशांतर और 60 डिग्री के पूर्वी देशांतर के बीच की दूरी 45 और 60 के बराबर ही होगी। अर्थात जो देशांतर रेखाएँ हैं प्रत्येक अक्षांश पर एक समान दूरी पर होती है, प्रत्येक अक्षांश पर। लेकिन जैसे जैसे ध्रुव पे जाते हैं तो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी कम हो रही है और जैसे जैसे विषुवत रेखा पे आते हैं तो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी बढ़ रही है। लेकिन एक अक्षांश पर देशांतर रेखाएँ समान दूरी पर रहती हैं, ये विशेष ध्यान रखने की बात है। चलिए आगे देखते हैं। ध्रुवों से भूमध्य रेखा की और देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी बढ़ती जाती है, जो हम बात कर चुके हैं। इस प्रक्षेप में ध्रुव एक चाप के रूप में होता है। तो शंकु ऊँचा होता है, कागज का शंकु तो ध्रुव पे थोड़ी स्पर्श करता है, ऊँचा होता है ना, तो उस शंकु से हम अक्षांश रेखाएँ खींच रहे हैं, चाप खींच रहे हैं। लेकिन ध्रुव यदि हम बनाएँ तो यहाँ पर यदि हम मान लीजिए ये 75 डिग्री का उत्तरी अक्षांश है, तो 90 डिग्री का जैसे उत्तरी अक्षांश बनाएँगे तो यहीं बनेगा, वो ध्रुव यहाँ पे नहीं बनेगा। तो अर्थात ध्रुव क्या हो गया, एक चाप के समान हो गया यहाँ पर। तो ये विशेष ध्यान देने की बात है दोस्तों कि यहाँ पर ध्रुव जो होता है एक मानक अक्षांश के अंदर वो चाप के रूप में होता है, ना कि एक बिंदु के रूप में, जबकि वास्तव में ध्रुव एक बिंदु होता है। उत्तरी ध्रुव हो चाहे दक्षिण ध्रुव हो, बिंदु होता है, लेकिन शंकु के अंदर शंकु का कोण का जो कागज है वो तो ऊँचा होता है, तो सारी जो देशांतर और अक्षांश रेखाएँ हैं वो तो यहाँ से बना रहे हैं हम, तो यानी अशुद्धता तो वैसे ही हो गई, काफी ऊपर से बना रहे हैं, जबकि ध्रुव तो यहीं पर है। तो ध्रुव यदि हम खींचेंगे तो एक चाप के रूप में दिखाई देगा, चाप के रूप में ही बनेगा। तो ये विशेष ध्यान रखने की बात है कि एक मानक अक्षांश के अंदर जो ध्रुव है, चाहे उत्तरी ध्रुव का बनाए चाहे दक्षिणी ध्रुव का बनाए, उत्तरी ध्रुव का ऐसे बनेगा, दक्षिणी ध्रुव का ध्रुव नीचे होगा और विषुवत रेखा ऊपर की तरफ होगी, तो ऐसे ऊपर की तरफ उल्टा त्रिभुज के रूप में दिखाई देगा हमें। तो ये ध्यान रखना है, शीर्ष नीचे हो जाएगा और चौड़ा भाग ऊपर हो जाएगा, दक्षिणी ध्रुव का बनेगा तो। तो कंफ्यूज नहीं होना है, है तो कोनिकल ही। चलिए आगे देखते हैं। अब इसके गुणों की बात करें तो देखिए, मानक या प्रधान अक्षांश रेखा पर ही मापनी शुद्ध होती है। यानी इस अक्षांश रेखा के ऊपर मान लीजिए ये 45 डिग्री की अक्षांश रेखा है, तो इस 45 डिग्री की अक्षांश रेखा के ऊपर मानक जो अक्षांश है वो माना गया है, अर्थात कागज का शंकु 45 डिग्री के अक्षांश वृत्त पर ग्लोब पर टच कराया गया है, तो इसको कहेंगे हम मानक अक्षांश। और यहाँ पर मापनी शुद्ध रहेगी। जो कागज का ग्लोब, जो ग्लोब बना है, वो जो ग्लोब है वो मापक के आधार पे बना है और मापक के आधार पर उस पर अक्षांश खींचे गए हैं। तो जो कागज का शंकु उसको स्पर्श कर रहा है 45 डिग्री पर, तो वहां पर शुद्धता होगी मापक की, क्योंकि ग्लोब भी मापक पे बना है और वो अक्षांश भी मापक पे बना है। तो ये 45 डिग्री का अक्षांश जो है वो मापक के आधार पे होगा, जबकि उत्तर की तरफ और दक्षिण की तरफ मापनी अशुद्ध होती जाती है, क्योंकि कागज का शंकु उन अक्षांशों के ऊपर स्पर्श नहीं कर रहा है। ये विशेष ध्यान देने की बात है दोस्तों, तो इसके अंदर विशेष ध्यान देंगे। अब इसके अंदर देखें कि इस प्रक्षेप में केवल एक ही गोलार्ध का मानचित्र बन सकता है, पहले भी बात कर चुके हैं हम, तो इसके ऊपर भूमध्य रेखा पे तो स्पर्श कराया नहीं जा सकता, तो एक ही गोलार्ध का मानचित्र बनाया जा सकता है अधिकतम, वो भी उसमें से भी कुछ क्षेत्रों पर विकृति बढ़ती जाती है, अशुद्धताएं बढ़ती जाती हैं, तो ये विशेष ध्यान रखने की बात है। इस प्रक्षेप को एक चीज और है कि इस प्रक्षेप के अंदर जो दूरियां हैं, अक्षांशों के बीच की दूरी और देशांतरों के बीच की दूरी, एक अक्षांश के ऊपर देशांतरों के बीच की दूरी समान है, इसलिए इसको समदूरस्थ शंकु प्रक्षेप भी कहते हैं। ये ध्यान रखने की बात है कि एक मानक अक्षांश वाला जो शंकु प्रक्षेप है उसको समदूरस्थ, क्योंकि अक्षांश और देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी जो है वो समान होती है। कहां पर? आपस में अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी समान है और एक अक्षांश पर देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी समान है, तो इसलिए इसको समदूरस्थ एक साधारण शंकु प्रक्षेप भी हम कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं। प्रधान अक्षांश रेखा के दोनों ओर एक सकड़ी पेटी के अंदर आकृति और क्षेत्रफल शुद्ध रहते हैं। जैसे जैसे इससे दूरी बढ़ती जाती है अशुद्धता बढ़ती जाती है, अर्थात यहाँ पर मुख्य जो ये केंद्रीय मध्याह्न रेखा है, मुख्य देशांतर इसका है, इसके आसपास की आकृतियां तो शुद्ध रहती है, क्षेत्रफल शुद्ध रहता है लगभग हंड्रेड परसेंट तो नहीं, हंड्रेड परसेंट तो केवल इस रेखा पर ही है। और प्रधान मध्याह्न रेखा के ऊपर के साथ साथ जो हमारा मानक अक्षांश है उसके ऊपर भी मापनी शुद्ध रहती है। तो इसके आसपास के क्षेत्रों का जो मानचित्र बनेगा वो मानचित्र क्या होगा? शुद्ध होगा।
अर्थात यहाँ के आसपास के क्षेत्र का मानचित्र इस पे बनाया जाए तो शुद्धता अधिक होगी। इससे दूर जाते हैं, यानी प्रधान मध्याह्न रेखा से और मानक अक्षांश रेखा से जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाती है वैसे वैसे विकृति भी बढ़ती जाती है। तो ये विशेष ध्यान रखने की बात है। चलिए आगे देखते हैं उपयोग। तो जिन क्षेत्रों का अक्षांशीय व देशांतरीय विस्तार कम होता है उनके लिए यह विशेष रूप से उपयोगी है। जैसे बाल्टिक सागर के प्रदेश के देश, ट्रांस कनाडियन रेलवे, यहाँ पर हम मान लें जैसे 40-45 डिग्री के अक्षांश पर है और सेंट पीटर्सबर्ग से लेकर के व्लादिवोस्टोक तक यदि हम आए पूरब तक, पूरे एशिया को पार कर यूरोप से होकर के और प्रशांत महासागर के तट तक, तो इस अक्षांश के सारे आसपास आसपास हमारा ट्रांस कनाडियन रेलवे और ट्रांस साइबेरियन रेलवे है। तो इस रेलवे का जो सही मानचित्र बनता है वो इस प्रक्षेप पर बनाया जा सकता है। तो विशेष रूप से ध्यान रखना है। और इसी के अंदर आगे आएगा टू मानक अक्षांश वाला, तो दो मानक अक्षांश वाले पे भी बनाया जा सकता है, क्योंकि वहां तो दो दो मानक अक्षांश हैं। जो थोड़ा बहुत रेलवे थोड़ा सा अक्षांश रेखा से इधर उधर हो रहा है तो वहां पर भी शुद्धता आ जाती है। लेकिन यदि आपका प्रश्न आए कि निम्नलिखित में से कौन से प्रक्षेप के ऊपर ट्रांस कनाडियन और ट्रांस साइबेरियन रेलवे का मानचित्र बनाया जा सकता है के लिए उपयुक्त है, तो आप एक मानक अक्षांश वाला यदि उसके अंदर ऑप्शन है तो एक मानक अक्षांश चुनेंगे। दो मानक और एक मानक हमेशा एक साथ नहीं देगा कोई भी एग्जामिनर, या तो दो मानक देगा तो फिर दो मानक चुनेंगे, नहीं तो एक मानक आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। चलिए आगे देख रहे हैं। तो यहाँ पर ये उपयोग के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, तो जैसे बाल्टिक प्रदेश हो गया, ट्रांस कनाडियन रेलवे हो गया, ट्रांस साइबेरियन रेलवे। तो ट्रांस कनाडियन मतलब अटलांटिक महासागर से लेकर के प्रशांत महासागर तक कनाडा के अंदर जो रेलवे जा रहा है, दोनों महासागरों को तटीय भाग को जोड़ता है, उसको trans Siberian railway Canadian railway कहते हैं। और ट्रांस साइबेरियन रेलवे बाल्टिक सागर सेंट पीटर्सबर्ग से लेकर के और प्रशांत महासागर तक जो रूस के अंदर से होकर के जो आ, हमारा रेलवे आ रहा है वो ट्रांस साइबेरियन रेलवे कहलाता है। तो इस तरीके से रूस के अंदर बना हुआ है और ये कनाडा के अंदर बना हुआ है, तो ये ध्यान रखना है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। अब आता है दो मानक अक्षांश वाला शंकु प्रक्षेप। दो मानक अक्षांश वाले में मान लीजिए ये ग्लोब है हमारा और ये शंकु है, तो ग्लोब के अंदर से एक जगह तो यहाँ होगी तो इस अक्षांश पर शंकु स्पर्श करेगा और दूसरी जगह यहाँ होगी जहां पर शंकु स्पर्श करेगा। तो यहाँ पर दो अक्षांशों के ऊपर शंकु स्पर्श करता हुआ माना जाता है। अर्थात ग्लोब के इस पट्टी को हम काट लें और शंकु को पहना दें और फिर इस पट्टी को पहना दें बाहर की तरफ, तो फिर दो जगह स्पर्श कर दिया ना कागज ने ग्लोब को, तो वो वाली ग्लोब की पट्टी को काट लो गोल गोल को और उसको पहना दो, जिस जिसको मानक अक्षांश मानना है उन दो अक्षांशों से काट लो ग्लोब की पट्टी को और ऊपर उठा लो, फिर कागज पहना करके उस पट्टी को पहना दो, तो ऐसे ही दिखेगा।
तो इस तरीके से दो अक्षांशों के ऊपर कागज़ का शंकु स्पर्श करेगा, तो इसे कहेंगे दो मानक वाला शंकु प्रक्षेप। और इसके ऊपर जो छाया हम डालते हैं फिर संदर्श के आधार पर, उस आधार पर ही हमारी अक्षांश और देशांतर रेखाएँ बनती हैं। तो चलिए चलते हैं कि किस तरीके से इसको पहचाना जाता है। तो देखिए दो मानक अक्षांश के अंदर हमारे यहाँ पर एक तो 60 डिग्री का मानक अक्षांश लिया गया है और एक लिया गया है 40 डिग्री का मानक अक्षांश। तो दो मानक अक्षांश के अंदर 60 और 40 का हो गया, दो मानक हो गए। अब ये दोनों जो अक्षांश है यहाँ पर मापनी शुद्ध है और केंद्रीय मध्याह्न रेखा या केंद्रीय देशांतर रेखा जो है इस पर मापनी शुद्ध होती है, बाकी जगह मापनी अशुद्ध होती है। तो ये भी वैसा ही दिख रहा है लगभग एक मानक जैसा, लेकिन यहाँ दो मानक जो है वो अक्षांश दो मानक है, ये विशेष ध्यान रखना है। इन दोनों मानक अक्षांशों के बीच के अक्षांश जो है उस पर मापनी छोटी है और इसके ऊपर और नीचे की तरफ़ जो अक्षांश है उस पर मापनी बढ़ी हुई है, क्योंकि कागज़ का शंकु ग्लोब से दूर है। तो ये विशेष ध्यान देना है। चलिए अब यहाँ ध्यान दें कि सभी अक्षांश रेखाएँ क्या होती हैं, इसमें भी संकेंद्रीय वृत्तों के समान अंतराल पर चाप होते हैं, अर्थात एक ही केंद्र से खींचे गए अक्षांशों के चाप हैं ये। यहाँ पर देखें तो एक ही केंद्र से खींचे गए चाप हैं, वृत्तों के चाप हैं ये। तो सभी अक्षांश रेखाएँ क्या है, संकेंद्रीय वृत्तों के चाप हैं। और अक्षांश व देशांतर रेखाएँ एक दूसरे को समकोण पर इसमें भी काट रही हैं, उसमें भी काट रही थी, तो ये विशेष ध्यान देने की बात है। और ध्रुव एक चाप के रूप में होता है, इसके अंदर भी हम 90 डिग्री का यदि ध्रुव बनाएँगे तो यहाँ पर बनेगा, एक चाप के रूप में बनेगा, क्योंकि यहाँ पर भी शंकु ऊँचा है, कागज़ का शंकु ऊँचा है, ग्लोब को ध्रुव पे स्पर्श नहीं कर रहा है। तो ये विशेष ध्यान देने की बात है कि यहाँ पर दोनों ही के अंदर जो एक मानक अक्षांश वाला है और दो मानक अक्षांश वाले हैं, इसमें ध्रुव क्या होता है, एक चाप के रूप में होता है, और प्रक्षेप का जो ध्रुव होता है, केंद्र होता है, वो थोड़ा वास्तविक ध्रुव से ऊँचा होता है, तो यानी वहाँ पर शुद्धता नहीं है, अशुद्धता हो जाती है। चलिए आगे देखते हैं। अब गुण की बात करें तो इसके अंदर भी सभी देशांतर रेखाओं पर मापनी शुद्ध होती है। तो यहाँ पर सभी देशांतर रेखाओं पर मापनी शुद्ध होती है, ये विशेष ध्यान देने की बात है। और दोनों मानक अक्षांशों पर भी, जो दोनों मानक अक्षांश हैं, इनके ऊपर भी जो है मापनी शुद्ध होती है, क्योंकि ये स्पर्श कर रहे हैं। तो इस प्रक्षेप के अंदर संपूर्ण संसार का मानचित्र नहीं बनाया जा सकता, एक ही गोलार्ध का बनाया जा सकता है। कोनिकल के अंदर ये बाध्यता है, तो ये हमें विशेष ध्यान रखना ही है, चाहे दो मानक हो चाहे एक मानक हो। अब इसके अंदर ध्यान दें तो उपयोग की बात करें तो यह प्रक्षेप अपेक्षाकृत अधिक देशांतरीय विस्तार वाले देशों को के अंदर बनाया जा सकता है, क्योंकि एक तो केंद्रीय देशांतर रेखा बिल्कुल शुद्ध है और दो मानक अक्षांश यहाँ पर शुद्ध हैं, तो अधिक देशांतरीय जो विस्तार है उसके ऊपर इसको बनाया जा सकता है। जैसे ऑस्ट्रेलिया, यूरोप के मानचित्र मानचित्रावलियाँ, एटलस जो भी बनी हुई हैं वो इस प्रक्षेप के ऊपर बनी हुई है दो मानक अक्षांश पर। और अलग अलग देशों और राज्यों के मानचित्र बनाने के लिए भी इस प्रक्षेप का उपयोग किया जाता है। तो कुल मिलाकर के ऐसे क्षेत्र जो कि मध्य अक्षांशों के अंदर है, यानी 30 डिग्री से लेकर 40 डिग्री 60 डिग्री के आसपास के जो अक्षांशों के अंदर देश हैं, उन देशों के छोटे छोटे देशों को हम इस पे आराम से बना सकते हैं। तो विशेष ध्यान रखना है कि कौन कौन से हैं, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गया, नीचे से हमारा जाम्बिया, जिम्बाब्वे वाला, अफ्रीका वाला क्षेत्र हो गया, तो इसके आसपास का जो क्षेत्र है, यानी मकर रेखा के दोनों तरफ और कर्क रेखा के दोनों तरफ के आसपास के क्षेत्रों को हम विशेष रूप से बना सकते हैं। तो मध्य अक्षांशों के अंदर ये बना सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। अब इसके अंदर देखें तो अधिक अक्षांशीय विस्तार वाले देशों के मानचित्र इस पर बनाए जा सकते हैं। ये प्रक्षेप न तो यथाकृतिक है और न ही समक्षेत्र है। तो इसमें आकृति और क्षेत्र क्या है, सही नहीं होता है, तो बहुत ज़्यादा उपयोगी तो नहीं है, लेकिन फिर भी इस पर कई देशों के मानचित्र बनाए जा सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अब एक प्रश्न देखें, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट के प्रयोग का सही उत्तर चुनिए। आरपीएससी कॉलेज लेक्चरर 2014 में यह प्रश्न पूछा गया। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों, महासागरीय धाराओं और स्थायी पत्तनों का वितरण। तो महासागरीय धाराओं और स्थायी पत्तनों का जो वितरण है वो शुद्ध दिशा और उसके अंदर बनेगा, ये हम पढ़ेंगे आगे। तो यहाँ पर हमको विशेष ध्यान देना है कि ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग, इसके लिए ये प्रश्न मैंने यहाँ पे डाला है कि ये प्रश्न पूछा गया कि ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग कौन से प्रक्षेप के ऊपर बनेगा। तो विशेष रूप से यहाँ पर एक मानक अक्षांश वाला शंकु प्रक्षेप ऑप्शन में ही नहीं दिया गया। कौन सा दिया गया? दो मानक अक्षांश वाला शंकु प्रक्षेप दिया गया। तो दो मानक अक्षांश पर भी ट्रांस साइबेरियन रेलवे बनाया जा सकता है। वैसे सबसे अप्रोप्रिएट माना जाएगा तो एक मानक अक्षांश वाला माना जाएगा। यहाँ पर एक मानक देते तब भी ये राइट होता। तो यहाँ पर ये वाला यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा। बाकी मर्केटर प्रक्षेप, मॉलवीड प्रक्षेप और सम क्षेत्रफल बेलनाकार प्रक्षेप हम आगे पढ़ेंगे। वैसे आंसर जो इसका है वो उसी के साथ में आगे आ जाएगा। तो चलिए अभी तो हमें क्या देखना है कि सी का जो आंसर है वो तीसरा आना चाहिए। तो सी में तीसरा कहाँ पर आ रहा है? सी में तीसरा यहाँ पर आ रहा है। तो आंसर हमारा इसमें बी हो जाएगा। चलिए आगे देखेंगे और चीजों के बारे में। अब हम चलते हैं तीसरा Projection, जो Conical Projection के अंदर विशेष महत्व रखता है और इसको रिगोबर्ट बॉन ने बनाया था, इसलिए इसको बॉन प्रक्षेप भी कहा जाता है। इसके अंदर हम ध्यान दें दोस्तों कि जो पहचान है इसको देखें, गौर से देखें कि पहले वाले जितने भी Projection थे, एक मानक दो मानक, उसमें देशांतर रेखाएं सीधी थी। इसमें देशांतर रेखाएं केवल एक ही जो मुख्य देशांतर रेखा है, केंद्रीय मध्याह्न रेखा जिसको हम कह रहे हैं, वो ही सीधी है। बाकी सारी देशांतर रेखाएं वक्राकार रूप में है और अक्षांश रेखाएं भी वक्राकार रूप में है। तो यहाँ पर दें कि ये संशोधित शंकु प्रक्षेप है, ये शंकु प्रक्षेप नहीं है, शंकु को भी संशोधित किया गया है, तो संशोधित शंकु प्रक्षेप है और ये एक सम क्षेत्रफल प्रक्षेप है। तो विशेष ध्यान देना है कि इसको इस तरीके से संशोधित किया गया है कि इसमें क्षेत्रफल का गुण बिल्कुल शुद्ध है। अर्थात इसके अंदर जो शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में वितरण हम दिखाएँगे तो वो शुद्धता के साथ वितरण दिखाया जा सकता है, क्योंकि वितरण दिखाने के लिए क्षेत्रफल की शुद्धता आवश्यक है। ये विशेष ध्यान रखना है। चलिए तो ये एक संशोधित प्रक्षेप है और सम क्षेत्रफल का गुण इसके अंदर है। सभी अक्षांश वृत्त, यहाँ पे देखें, सभी जो अक्षांश वृत्त हैं, ये नॉर्थ पोल को जो सही सही शुद्ध दिखाया जाता है इसमें, उसको आधार मान करके संकेंद्रीय वृत्तों के चाप के रूप में है। अर्थात एक मानक अक्षांश, दो मानक अक्षांश और बोन के अंदर एक पॉइंट से बनाए जाते हैं, लेकिन एक मानक और दो मानक में ध्रुव के थोड़ा ऊपर से बनता है, क्योंकि शंकु का केंद्र ऊपर होता है। यहाँ पर संशोधित है तो जो शंकु का केंद्र है वो ध्रुव पर माना जाता है और ध्रुव से ही संकेंद्रीय चाप अक्षांशों के खींचे जाते हैं। तो ये विशेष ध्यान रखना है, शुद्ध यहाँ पर ध्रुव भी शुद्ध होता है, तो जो नॉर्थ पोल है इसी को सही ढंग से मान करके और सारे अक्षांशों के चाप शुद्ध दूरी पर खींचे गए हैं। तो ये विशेष ध्यान रखना है, इसकी दूरी, इनके बीच की दूरी क्या होती है, समान होती है। यानी यदि ये 15-15 डिग्री का अंतर है तो 15-15 डिग्री के अंतर में 60 से 75 की दूरी वही होगी जो 45 से 60 की दूरी, अर्थात समान दूरी पर संकेंद्रीय वृत्तों के चाप होते हैं अक्षांश। अब बात करें हम देशांतरों की, तो सभी अक्षांश रेखाएँ और देशांतर रेखाएँ समकोण पर तो काट ही रही हैं। केंद्रीय देशांतर रेखा जैसा मैंने बताया सीधी होती है, बाकी सारे देशांतर क्या होते हैं, वक्राकार होते हैं, अर्थात वक्र के ऊपर वक्र होते हैं, बिल्कुल सीधी रेखा नहीं होती है, वक्र के रूप में है, ये और वक्र के रूप में है। तो इस तरीके से वक्राकार रूप के अंदर देशांतर रेखाएँ, केवल जो केंद्रीय है, जो सेंटर के अंदर देशांतर रेखा है, कोई सी भी हो सकती है, वो ग्रीनविच रेखा हो, चाहे वो बयासी डिग्री की हो, चाहे वो यहाँ पर पंद्रह पंद्रह डिग्री का अंतर है तो नब्बे डिग्री की हो, एक सौ पांच की हो, कुछ भी हो सकती है, लेकिन सीधी होगी केवल केंद्रीय वाली, बाकी सारी की सारी दोनों तरफ राइट और लेफ्ट के अंदर, पश्चिम और पूर्व के अंदर वक्राकार होंगी। तो ये विशेष ध्यान देना है। और बोन प्रक्षेप में सभी अक्षांश वृत्तों की लंबाई शुद्ध होती है, ये ध्यान रखने की बात है। अक्षांश वृत्त शुद्ध लंबाई के होते हैं, अतः इसमें ध्रुव एक बिंदु के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। तो जो ध्रुव है एक बिंदु के रूप में प्रदर्शित होता है, जबकि एक मानक और दो मानक में चाप के रूप में था। ये ध्यान देना है क्योंकि कागज का कोण ध्रुव से काफी ऊपर था, इसलिए यहाँ पर संशोधित किया गया है, अर्थात ध्रुव को एक बिंदु के रूप में दिखाया गया है। चलिए आगे देखते हैं। अब इसके गुणों की बात करें तो सभी अक्षांशों के साथ साथ केंद्रीय देशांतर रेखा पर भी मापनी शुद्ध है। तो सभी अक्षांश शुद्ध मापनी से हैं और केंद्रीय देशांतर रेखा जो ये सेंटर वाली है इस पर भी मापनी शुद्ध है। तो ये तो विशेष ध्यान रखने की बात है, क्योंकि अक्षांश वृत्तों पर मापनी शुद्ध होती है और प्रत्येक अक्षांश वृत्त अपने समीपवर्ती अक्षांश वृत्तों से शुद्ध दूरी पर है, तो समीपवर्ती अक्षांश वृत्त से शुद्ध दूरी पर है, अतः इस प्रक्षेप के अंदर सम क्षेत्रफल का गुण आ जाता है। तो जहां ये किया गया जैसे जैसे हम यहाँ पर आ रहे हैं तो ये जो चीजें हैं आ रही है वो कैसे आ जाएंगी, देशांतर रेखाओं को इस तरीके से एडजस्ट किया गया है कि सम क्षेत्रफल का गुण पूरे प्रक्षेप के अंदर बना रहता है। अर्थात यहाँ पर भी यदि हम एक बाई एक सेंटीमीटर का कोई देश बनाएंगे और यहाँ पर भी एक बाई एक सेंटीमीटर का कोई देश बनाएंगे तो दोनों के आकार के अंदर समानता होगी, क्षेत्रफल समान होगा, छोटा बड़ा नहीं होगा। और यहाँ पर भी यदि एक बाई एक सेंटीमीटर के अंदर कोई देश बनेगा तो क्षेत्रफल समान होगा। तो ये विशेष ध्यान रखने की बात है कि देशांतरों और अक्षांश रेखाओं के बीच का जो क्षेत्रफल है यहाँ पर बिल्कुल समान होता है, अर्थात सम क्षेत्रफल का गुण होता है। अब सम क्षेत्रफल का गुण है और क्षेत्रफल में समानता होती है तो वितरण मानचित्र बनते हैं और ये प्रक्षेप विशेष रूप से शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों के लिए वितरण मानचित्र बनाने के लिए, अर्थात यदि हमको गेहूं की खेती दिखानी है, घास प्रदेश दिखाना है, प्रेरीज, स्टेपीज, पंपास, इस टाइप के घास प्रदेश दिखाने हैं, वेल्ड दिखाने हैं, तो फिर इस प्रक्षेप पे दिखाएंगे, गेहूं की कृषि इस प्रक्षेप पे दिखाएंगे। तो ये विशेष ध्यान देने की बात है दोस्तों कि शीतोष्ण प्रदेशों के अंदर यदि सम क्षेत्रफल का गुण वाला कोई प्रक्षेप है तो वो ये है और ये शुद्धता के साथ इसको दिखा पाता है। तो इसके अंदर हम देखें इस प्रक्षेप पर मात्र एक गोलार्ध का ही मानचित्र होता है क्योंकि शंकु प्रक्षेप है। हम बार बार कह रहे हैं कि शंकु प्रक्षेप के प्रक्षेप के अंदर एक ही गोलार्ध का मानचित्र बन पाता है, दूसरे गोलार्ध का नहीं। केंद्रीय देशांतर रेखा से दूरी बढ़ने के साथ साथ रेखा की मापनी में वृद्धि बढ़ती जाती है, अर्थात आकृति के अंदर विकृति जरूर आती है, लेकिन क्षेत्रफल की समानता का गुण जरूर रहता है। अर्थात यहाँ पे आकृति तो विकृत होती जाएगी, जैसे जैसे हम केंद्रीय जो देशांतर रेखा है उससे दूर जाएंगे तो आकृति में विकृति तो आएगी, लेकिन क्षेत्रफल तो समान रहेगा। ये विशेष ध्यान रखना है। यानी या हो सकता है यूं चौड़ा हो जाए या यूं पिचक जाए, तो ये तो है, लेकिन क्षेत्रफल समान रहता है। चलिए उपयोग की बात करें तो इस प्रक्षेप का रेखा जाल सेंसन फ्लेमस्टीड के सम क्षेत्रफल प्रक्षेप के समानता रखता है, अर्थात अफ्रीका को छोड़कर महाद्वीपों के मानचित्र बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, क्योंकि अफ्रीका विषुवत रेखा के क्षेत्र के अंदर है, बीच के अंदर, उत्तरी भाग में और दक्षिणी भाग में बहुत छोटा है, अर्थात शीतोष्ण कटिबंध अफ्रीका के अंदर बहुत छोटे छोटे हैं। इसलिए अफ्रीका का मानचित्र के बजाय एशिया के शीतोष्ण कटिबंध का, यूरोप तो है ही शीतोष्ण कटिबंध में, उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों का, दक्षिणी अमेरिका के शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों का मानचित्र बनाया जा सकता है। और मानचित्र भी कौन सा, जिसमें वितरण दिखा रहे हो, हम डिस्ट्रीब्यूशन दिखा रहे हो, ऐसा मानचित्र इसके लिए उपयोगी है। अर्थात ऑस्ट्रेलिया का मानचित्र है, यूरोप का मानचित्र है, ये विशेष रूप से कनाडा का मानचित्र है, इस पर विशेष रूप से हम दिखा सकते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों को और प्रेरीज मैदानों को, स्टेपीज मैदानों को, डाउन्स मैदानों को, वेल्ड मैदानों को, अफ्रीका की जो दक्षिणी अफ्रीका में है उनको हम विशेष रूप से इसमें दिखा सकते हैं। चलिए अब कम देशांतरीय विस्तार वाले क्षेत्रों के लिए ये प्रक्षेप विशेष रूप से उपयोगी होता है। जैसा मैंने बात की, जैसे चिली का आदर्श मानचित्र, यदि 70 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा को यहाँ केंद्रीय मध्याह्न रेखा मान लें तो यहाँ पर चिली का मानचित्र काफी हद तक क्षेत्रफल और आकृति की शुद्धता के साथ बनाया जा सकता है, क्योंकि केंद्रीय मध्याह्न रेखा और केंद्रीय देशांतर रेखा के पास आकृति और क्षेत्रफल भी काफी हद तक, क्षेत्रफल तो पूरे में ही शुद्ध है, आकृति भी काफी हद तक शुद्ध हो जाती है, तो चिली का आदर्श मानचित्र बन जाता है। इसके साथ साथ हम बात करें तो जैसे फ्रांस है, स्विट्जरलैंड है, बेल्जियम है, इनके जो स्थलाकृतिक मानचित्र हैं, यानी टोपोशीट जिसको हम कहते हैं, स्थलाकृतिक मानचित्र, स्थलाकृतिक पत्रक जिनको कहते हैं, वो बनाए गए हैं। और भारत का मौसम मानचित्र, विशेष ध्यान देने की बात है दोस्तों कि भारत का जो मौसम मानचित्र है, ये विशेष ध्यान देने की बात है, इस मौसम मानचित्र को बॉन प्रक्षेप पर ही बनाया गया है। धन्यवाद साथियों।